हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे चैनल और ग्रामी एल्थ क्राप्ट में तो आज हम लोगे एक ड्राइगन मनाएंगे वो कुछ ऐसा दिखता है तो चलिए बनाना शूरी करते हैं आपको उसके लिए एक स्पेयर पेपर चलिए होगा तो चलिए बारे टाले जूटे हैं जूरा सुल्ट है इसके जूझत करता हूँ तो बहुत तो बहुत लेता है 서 लिए тобno करें तो ब्रेक्त करता नियुक्रित लेकिन इस बार में वीडियो डाना लिकिन इसके लिए मुझे थोड़ा सपोर्ट आपका भी चाहिए होगा आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं इससे इनकरे जो के और अच्छी अच्छी वीडियो जाल सकूँ इसके बाद आपको उसके बाद इसवाले को ऐसे करना हूँ इसको इस लाइन से ऐसे करना है इसे एसे और इसी वी ऐसे कऱजा है इसे वाले पार्ट को आपको इधर फोल्ड करना है उसके बाद आपको सेम तू सेम यहां भी फोल्ड करना है उसके बाद आपको इसे खोलना है है जिसक अंदर की तरफ ये जो लाइन आपको दिख रही है इन लाइनस के साबसे आपको इसे फोल्ट करना है जै जेए फोल्ट होजाया तो आपको इस खोलना है इस तरह उसके पाद आपको पीछे पलटना है से इस वाले पार्ट को आपको इधा फूल्ड करना है सेम टू सेम इस वाले को भी धरी करना है उसके आपको इसे खोलना है और कुछ इस तरह खोलना है खोलने के बाद इस वाले पार्ट को यहां फूल्ड करना है इस वाले पार्ट को भी आपको यहां फूल्ड करना है इसे आपको खोल कर ऐसे अंदर की तरफ कर देना है और इसे भी अंदर की तरफ कर देना है जब यह हो जाए तो आपको सेकंड वाले में भी वही करना है इस वाले को आपको खोल कर बिल्कुल सेम उसी की तरह करना है जब यह के आगया आपको इसे ऐसे फोल्ड करके फिर नीचे की तरह कर देना है उसके बाद आपको इसे ऐसे करना के इसे उपर की तरफ कर देना है उसके बाद जो यहां आपको लाइन दिखरी है आपको इसे ऐसे करना है और यह जो लाइन दिखरी है आपको इस लाइन के बराबर इसे ऐसे फोल्ड करना है अगर आपका पेपर मोटा हो तो आप ये ना करें इसे भी आपको बिल्कुल सेम इसी की तरह करना है जब ये हो जाए तो आपको इस पार्ट को इधर तक फोल्ड करना है उसके बाद आपको इसे इधर फोल्ड करके फिर से इधर फोल्ड करना है फिर आप जो यहाँ पर दो लाइन्स देख रहे हैं आपको इसे ऐसे करना है ये जो दो लाइन्स आप देख रहे हैं इन लाइन्स के इसाब से ऐसे कर देना है उसके बाद इसे आप पीछे की तरफ पीछे की तरफ पलटके ऐसे करना है उसके बाद आपको ये इसकी बीक को यहां करना है उसके बाद आपको इस वाले पार्ट को यहां फोल्ड करना है इस वाले पार्ट को आपको ऐसे करना है ऐसे और ऐसे कर देना है इस वाले पार्ट को भी विल्कुल सेम करना है आपको इस वाले को आपको ऐसे फोल्ड करना है सेकेंड वाले को भी विल्कुल सेम यह जो आपको सेकेंड लाइन दिख रही है इस सेकेंड लाइन से आपको इसे ऐसे रखना है और रखने के बाद इसे ऐसे यहाँ पर प्रेस कर देना है यह आपके फैदर्स बन चुके इसकेंड आपको सेकेंड वाले को भी ऐसे ही करना है जब यह हो जाए तो आपको इसे ऐसे करना है इस वाले को भी विल्कुल ऐसे ही करना है उसके बाद आप यहां पे दो एक लाइन्स देख रहे होंगे और यहां पे भी एक लाइन होगी उस लाइन तक आपको एक ऐसी ऐसा स्लोट बनाना है जब यह हो जाए तो सेकेंड वाले में भी आपको बिल्कुल सेम ऐसा ही करना है उसके बाद आपको इसे पीछे की तरफ कर देना है उसके बाद आपको यह जो लाइन दिख रही है इस लाइन के साथ ऐसे फोल्ड करना है आपको यह दियान यह बात दियान में रखने होगी कि जो यह वाला पार्ट आ रहा है यह इसके नीचे ना जाए वरना आपके फैदर्स खराब हो जाएंगे उसके बाद आपको इसे ऐसे फोल्ड करना है इसके बाद हम इसके हैट पर आते हैं तो हैट के लिए आपको जादा कुछ नहीं करना बस इसे ऐसे करना है इस वाले पार्ट को आपको नीचे फोल्ड कर देना है इस वाले पार्ट को आपको फिर ऐसे कर देना है यह जो आपने लाइन बनवाई थी इस लाइन के इस लाइन से ऐसे पकड़ना है और इसे ऐसे कर देना है उसके आपको यह जो लाइन दिख रही है इस लाइन से ऐसे कर देना है उसके बाद आपको इसके दोनों हैंज को पीछे करना है और यह जो आपको लाइन दिख रही है इस लाइन से ऐसे फोल्ड कर देना है जिब यह हो जाए तो आपको इस पाले पार्ट को अंदर की तरफ पुश करके दबा देना है उसके बाद आपको यह जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसे अंदर की तरफ पुश कर देना है यह आपका हेट बन गया उसके बाद आपको इसकी लेग्स पे आकर इसे ऐसे फोल्ड करना है सेकेंड वाले में भी आपको बिल्कुल सेम ऐसे ही करना है उसके बाद आपको इस लाइन जो लाइन आपने बनाई थी उस लाइन से आपको इसे ऐसे अंदर की तरफ कर देना है जब यह हो जाए आपको इसके हैंड को वापस इसकी पोजीशन पे ले आना है उसके बाद आपको इसकी टेल पे आना है इसकी टेल पे आपको ऐसे एक लाइन बनानी है और स्ट्रेट करके इसे ऐसे कर देना है तो यह का हो जाएगा फर्श्ट श्लॉट फिर सेकंड श्लॉट के लिए आपको यही करना है इसके बाद हमको इसके हैंड को लेकर ऐसे कर देना है इसके बाद इसके लेग्स यह जो सेकंड वाला दिख रहा है आपको सेकंड वाला इस से ऐसे फोल्ड कर देना है और दूसरे वाले को भी बिल्कुल ऐसे ही कर देना है इसकी टेल पर आके आपको इसकी टेल को थोड़ा से सही कर देना है उसके बाद आपका ड्रैगन बन गया धन्यवाद थैंक यू फ्रेंड्स आप मेरी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए मैं ऐसी और अच्छी अच्छी वीडियोज लाता रहूँ तब तक के लिए बाई